इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते।
दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Chericoff LS Syrup के बारे में। Chericoff LS Syrup एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। ये नाक, श्वासनली और फेफड़ों में बने बलगम को पतला करता है, जिससे बलगम को बाहर निकालना आसान हो जाता है और खांसी से राहत मिलती है। अगर आपकी श्वासनली सिकुड़ गई है तो आपको खांसी भी हो सकती है। ये या तो किसी बीमारी या धूल या पोलन से एलर्जी के कारण हो सकता है। इससे आपको छाती में जकड़न, सांस लेने में तकलीफ, घरघराहट और खांसी जैसे लक्षणों से राहत मिलेगी। Chericoff LS Syrup खांसी से राहत दिलाने में मदद करती हैं। ये श्वासनली की मांसपेशियों को आराम देती है और उन्हें चौड़ा बनाती है। इससे हवा अंदर लेना और बाहर निकालना आसान हो जाता है। ये सिरप गाढ़े बलगम को ढीला करने में मदद करता है, जिससे खांसी आसानी से बाहर निकल सकती है। Chericoff LS Syrup कैसे काम करता है? ये सिरप तीन दवाओं का मिश्रण है, एम्ब्रोक्सोल, लेवोसल्बुटामोल और गुआइफेनेसिन। एम्ब्रोक्सोल एक म्यूकोलिटिक है जो वायुमार्ग में बलगम को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसी करना आसान हो जाता है। लेवोसल्बुटामोल एक ब्रोंकोडायलेटर है जो वायुमार्ग के आसपास की मांसपेशियों को आराम देता है, सांस लेने में आसान बनाने में मदद करता है। गुआइफेनेसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है जो वायुमार्ग से बलगम को पतला और कम चिपचिपा बनाकर उसे साफ करने में मदद करता है, जिससे खांसी के माध्यम से इसे हटाने में मदद मिलती है। साथ में ये दवाएं बलगम के निर्माण को कम करने, सांस लेने में आसानी और बलगम से जुड़ी खांसी से राहत दिलाने का काम करती हैं। Chericoff LS Syrup के सामान्य साइड इफेक्ट क्या है? मिचली आना, अपच, पेट फूलना, डायरिया, चक्कर आना, सिर दर्द, त्वचा पर रैश, दिल की धड़कन बढ़ जाना। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। सेल्फ मेडिकेशन का समर्थन न करें या किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी दवा का सुझाव न दें। ये दवा लेते समय बहुत सारा पानी पीना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आप स्तनपान करा रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर आपको किडनी से जुड़ी कोई बीमारी है तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए ताकि डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराक लिख सके। तो दोस्तों, ये थी Chericoff LS Syrup के बारे में जानकारी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।